आज का वीडियो काफ़ी यूजफुल है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम अक्सर कटलेट्स बनाते हैं और एक स्लरी ज़रूर बनाते हैं तो स्लरी आप क्यों ना पालक की बना लो मेरी तरह। पालक को मैंने ब्लेंड कर लिया और उसमें कॉर्नफ्लोर डाल के एक स्लरी बना लेंगे। और उसी में आप नमक डाल सकते हो, चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हो तो अपने फ्लेवर आप उसमें ऐड कर सकते हो। और ये स्लरी बना के आप कोई भी कटलेट्स आप बना रहे हो, जैसे कि मैंने कुछ दिन पहले रेसिपी आपके साथ शेयर की थी, ये कटलेट्स मैंने बनाए थे गोभी और पनीर के, इनको डिप कर लिया पालक की स्लरी में और ऊपर से ब्रेड क्रम्स आप चिपका लीजिए कुछ इस तरह से। तो ये कटलेट्स जो है ना बहुत ही मस्त लगते हैं खाने में और दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। और जैसे बच्चे पालक नहीं खाते तो पालक भी उसमें इंक्लूड हो जाएगी, तो बहुत ही टेस्टी से और बढ़िया से ही कटलेट्स बनते हैं। तो इस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा, पालक की स्लरी डाल के बहुत ही मज़ा आएगा। तो चलिए नेक्स्ट ट्रिक देखते हैं। स्प्राउट्स भी बच्चे अक्सर खाते नहीं, तो आपको करना क्या है, भाप में इसको चार पाँच मिनट पका लीजिए स्प्राउट्स को। हरे मूंग के स्प्राउट्स है, ठंडे जैसे हो जाए ब्लेंड कर लीजिए, एक बोल में शिफ्ट कर लीजिए और इसी में कुछ चीज़ें और ऐड कर लीजिए, जैसे कि हरी मिर्ची, बारीक कटा हुआ प्याज, कुछ ही मसाले हैं, खड़ा धनिया, जीरा, सौंफ, हरा धनिया, आप अपने हिसाब से फ्लेवर्स ऐड कर सकते हो। कड़ी पत्ता मैंने डाल दिया, जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर ली, अच्छे से मिक्सअप कर लिया मैंने इसे। और इसी में मैं सूजी ऐड कर रही हूँ। सूजी आप ऐड करना नहीं चाहते हो तो चावल का आटा भी आप इसमें थोड़ा सा मिक्स कर सकते हो। और थोड़ी सी पतली वाली दही, नमक डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया सा ये ना तैयार हो जाता है मिक्सचर। थोड़ी देर रेस्ट करने दी, उसके बाद कॉर्नफ्लोर ऐड कर लें ताकि बढ़िया से क्रंची से ही कटलेट्स बने। तो मैं इसके ना बढ़िया से कटलेट्स आपको बता रही हूँ, जिससे आप बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हो और ऐसे नॉर्मली भी पार्टी प्लेटर की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ मैंने ना पनीर की एक स्टफिंग बनाई थी, पनीर को ग्रेट करके कुछ मसाले उसमें डाल दीजिएगा, हल्दी, मिर्ची, पाव भाजी मसाला भी आप ऐड कर सकते हो, मैगी मसाला। और उसकी छोटी छोटी टिक्कियाँ बना दी और ये टिक्कियाँ जो है छोटी वाली टिक्कियाँ स्प्राउट्स की टिक्की में अच्छे से मिक्सअप कर लीजिए और बहुत ही मस्त लगती हैं ये दिखने में भी और खाने में भी बहुत बढ़िया है। तो आपने अगर ये वीडियो मिस कर लिया हो तो प्लीज़ ये पूरी रेसिपी आपको मिल जाएगी मेरे पेज पे, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों बड़ों को बहुत पसंद आएगी, मतलब सभी को ही बहुत पसंद आने वाली है। आपकी किटी पार्टी हो उसमें भी आप ये इंक्लूड कर सकते हो एज अ पार्टी प्लेटर, बहुत मस्त है। मतलब जो भी खाएगा ना आपसे रेसिपी ज़रूर पूछेगा इसकी। देखिए है ना दिखने में बढ़िया। चलिए जो नेक्स्ट ट्रिक है उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ, अगर सुबह सुबह आप चाहते हो बच्चों के लिए बढ़िया सा टिफिन बनाए और हेल्दी भी हो, तो मैंने यहाँ पे ब्राउन राइस भिगो के रखी थी, तो आप रात में भिगो के रख सकते हो चावल यहाँ पे ब्राउन राइस, और इसको निकाल के मैंने डाल दिया मिक्सी के जार में। साथ ही टमाटर, प्याज, बच्चे इस तरह से खाते नहीं है ना, तो आप उसी में इंक्लूड कर लीजिए, सब कुछ ब्लेंड कर लीजिएगा। रोस्टेड चना दाल, साथ ही पुदीने की पत्तियाँ, कुछ कड़ी पत्ती, इससे फ्लेवर ना बहुत बढ़िया आता है। हरी मिर्ची टेस्ट के अकॉर्डिंग जीरा डाल देंगे और अदरक का टुकड़ा, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और हरी लहसुन का सीजन चल रहा है तो मैं थोड़ी सी हरी लहसुन ऐड कर रही हूँ। ब्लेंड कर देंगे, पानी डाल के ना अच्छा सा बैटर इसका तैयार कर लेंगे। और मैं इसके बना रही हूँ चिल्ले। चिल्ले कह लीजिए, डोसा कह लीजिए, बहुत मस्त लगता है खाने में, दिखने में भी बहुत बढ़िया है। बारीक कटे हुए हरे धनिए थोड़े से ऐड कर लेंगे इसमें। तो बस हमारा बैटर जो है बनकर बिल्कुल तैयार है। बच्चों को टिफिन में आप दे सकते हो, रात में ही चावल भिगो के रख लीजिए और सुबह फटाफट से बैटर बनकर तैयार हो जाएगा।
तवे को कर लीजिए थोड़ा सा ग्रीस और अच्छे से टिश्यू पेपर से इसको पोछिए और उसके बाद इसको डोसी की तरह आप फैला लीजिएगा। और ऊपर से ना मैं इसके डाल रही कलौंजी और सफ़ेद तिल, जो कि बच्चे जो है ऐसे तो खाएँगे नहीं और ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो आप इस तरह से जब चिपका के दोगे ना, इसका फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आएगा और खाने में मस्त लगेगा और दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो बस इसको अल्टाते पलटाते हुए ऑयल, घी, बटर जो भी आपको पसंद हो थोड़ा सा लगा ले और इसको सेक ले तो बहुत ही बढ़िया सा ये चिल्ला बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आप पकौड़े बना रहे हो, आलू के पकौड़े तो उसमें बैटर बनाने के बाद इसमें थोड़ी सी बेकिंग सोडा और गरम गरम तेल ऊपर से इस तरह से डाल के जब आप बैटर बनाओगे ना तो ये पकौड़े जो ना बहुत अच्छे से फूलते हैं और मस्त लगते हैं खाने में। तो मैंने इस तरह से ये बेसन का बैटर तैयार किया है। अपने फ्लेवर्स आप इसमें डाल सकते हो और ये आलू को ना मैंने चिप्स की तरह पतले पतले स्लाइस कट करके नमक डाल के दस पंद्रह मिनट पहले ही रखा था ताकि अच्छे से ही सॉफ्ट हो जाए और इस तरह से बैटर में इसको लपेट लिया और इसको मैं कर ले रही हूँ फ्राई। तो ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं पकौड़े। तो सोडा और ऑयल इस तरह से जब आप डालोगे ना तो पकौड़े ना बहुत अच्छे से फूलते हैं और खाने में भी बहुत मस्त लगते हैं। तो इसको भी आप ट्राई कीजिएगा। आप साइड डिश करके भी आप ये पकौड़े बना सकते हो कि खाने में ना बहुत मस्त लगते हैं। चटनी या फिर सॉस के साथ भी ऐसे भी आप एज अ पार्टी प्लेटर की तरह भी आप इसको सर्व कर सकते हो पकौड़ों को। बहुत ही झटपट बन जाते हैं और खाने में भी मस्त लगते हैं। है ना बढ़िया सी रेसिपी ये भी। अगर बच्चे जैसे वेजीज नहीं खाते तो मैंने यहाँ पे देखो काफ़ी सारी वेजीज इंक्लूड की है। गाजर है, टमाटर है, लौकी है, पालक है मतलब काफ़ी सारी वेजीज आप इसमें डाल दीजिएगा। देखो आलू भी मैं डाल रही हूँ, प्याज भी मैंने डाल दिया, आलू को ग्रेट करके मैंने डाला है। इसमें ही आप हरी लहसुन, मेथी, जो भी वेजीज हो ना सब ग्रेट करके बारीक बारीक कट करके आप डाल सकते हो। कड़ी पत्ते, हरी मिर्ची मैंने यहाँ पे डाल दी और सब चीज़ों को मिक्स कर लिया। उसके बाद ज्वार का आटा मैं इसमें डाल दे रही हूँ। नमक, लाल मिर्ची, अदरक पाउडर, थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ा सा जीरा पाउडर मैंने इसमें डाल दिया। तो ये सारी चीज़ें डाल के ना आप डो तैयार कर लीजिएगा। पानी बहुत ही थोड़ा थोड़ा लगेगा इसमें क्योंकि वेजिस में भी ऑलरेडी पानी होता है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने आटा तैयार कर लिया। थोड़ी देर रेस्ट करने देंगे इसको और फिर पॉलीथीन की शीट को कर लीजिए ग्रीस और इस तरह से थप थप करते हुए उंगलियों की हेल्प से इसको आप बढ़िया से पराठा तैयार कर ले और पॉलीथीन की शीट से निकाल के तवे पे आप इसको सेक लें। अल्टाते पलटाते हुए सेक लें, थोड़ा ही जैसे सेक जाए तो ऑयल घी बटर लगा के और अच्छे से सेक लें इसको। दही के साथ, चटनी के साथ इसको इंजॉय कीजिए, नाश्ते में बहुत बढ़िया लगता है ये खाने में। तो जो वेजीज नहीं खाते ना, वेजीज आप इस तरह से बच्चों को खिला सकते हो, बहुत मस्त लगता है खाने में। ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये वाली रेसिपी। झटपट कुछ बनाना हो टिफ़िन के लिए, तेल थोड़ा सा गर्म कर लिया, जीरा, राई, कड़ी पत्ते, हरी मिर्ची, थोड़े से मटर डाल दिए, थोड़ा सा मटर को पका लेंगे, लाल मिर्ची डाल देंगे कश्मीरी वाली और टमाटर पीसे हुए, तो तीन बड़े से टमाटर पीसे हुए मैंने डाल दिए। अब टमाटर को हमें पकाना है तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें और बस ढककर इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ये वाले जो मैं आपको बता रही हूँ मेरी बहुत फेवरेट है। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ बहुत ही बढ़िया सा आलू का बर्फ़ा।
तो ये ना मस्त लगता है खाने में। तो ये आलू जो है, तीन आलू मैश किए हुए तो बॉयल्ड आलू मैश किए हुए, बस इसे मिक्सअप करना है आपको। और ये आलू का भरफा ना बहुत जल्दी से बन जाता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। आप रोटी के साथ भी आप इसको एंजॉय कर सकते हो, ब्रेड के साथ, जैसे आटा ब्रेड हो उसको थोड़ा सा सेक लो और ये मसाले के साथ भी आप खा सकते हो। मुझे तो बहुत पसंद है ये। तो मैंने थोड़े से धनिए डाल दिए, मिक्सअप कर लिया और मेरा आलू का बर्फ़ा जो है बनकर बिल्कुल तैयार है। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये। नेक्स्ट जो ट्रिक आपको मैं बता रही हूँ, पराठा, नॉर्मल पराठा खा के बोर हो गए हो तो आप क्या कीजिए, पराठे का डो उठाइए, इस तरह से बेल लीजिए। पराठे के डो में जस्ट मैंने सिर्फ नमक, काली मिर्ची और थोड़ा सा घी डाला था उसको गूंदते वक्त, और इस तरह से उसको एक कट लगा देंगे आधे हिस्से में, और एक हिस्से में मतलब चार हिस्से हो गए इसके, तो एक तरफ मैंने आलू का बर्फ़ा, इसमें सिर्फ हरी मिर्ची और नमक मैंने डाला था, बारीक कटा हुआ प्याज एक तरफ से लगा रही हूँ, एक तरफ से मैं लगा रही हूँ शेजवान चटनी थोड़ी सी ही, और एक तरफ से मैं लगा दूंगी पनीर ग्रेट किया हुआ। पनीर की जगह पे आप चीज़ का भी इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हो। और इसके ऊपर ना थोड़े से बारीक कटे हुए धनिए इस तरह से डाल देंगे, और कुछ मसाले जो भी आपको पसंद हो ना आप स्प्रिंकल कर सकते हो। थोड़ी सी पुदीने की पत्तियाँ भी मैं इसके ऊपर डाल दूँगी, कड़ी पत्ते भी आप डाल सकते हो, थोड़ी सी जीरा पाउडर आप इसके ऊपर स्प्रिंकल कर लो और इस तरह से आप इसको फोल्ड कर लो। तो ये ना इस तरह से बना हुआ पराठा ना बहुत मस्त लगता है खाने में, मतलब दिखने में भी अच्छा लगता है और लेयर्स भी बन जाती है और बहुत मस्त लगता है खाने में। तो इसको आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो बस सूखा आटा लगा के इसको बेल लीजिए, आराम से इसको हम बेलेंगे और फिर बस तवे को कर लीजिए गरम और ये पराठे को सेक लीजिए। जैसे नॉर्मली हम पराठे सेकते हैं ना, अल्टाते पलटाते हुए, बस उसी तरह से सेकना है। घी, ऑयल, बटर जो आपको पसंद हो इस तरह से आप लगा लें और इसको और सेक लें अच्छी तरह से। तो ये पराठा भी बहुत मस्त लगता है खाने में। तो कुछ चेंज चाहिए पराठे में तो आप ये वाला पराठा जो है लेयर्स वाला पराठा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद पसंद आएगा। तो कैसे लगा आज का ये वीडियो, आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। पेज पे नए तो पेज को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। मेरी जो नेक्स्ट ट्रिक है, अगर आपके पास डोसे या इडली का बैटर पड़ा हो और आप चाहते हो कुछ यूनिक सा बनाना, तो आप क्या कीजिए, अपने पैन उठा लीजिए, इसको थोड़ा सा ऑयल लगा के राई और कड़ी पत्ते बारीक कटे हुए डाल दीजिए और ये बैटर डाल दीजिए। और ये आलू का मसाला जो हम डोसे के लिए बनाते हैं नॉर्मली ना, उसके छोटे छोटे से बॉल्स बना के इसमें आप बीच में स्टफ़ कर लीजिए उसको और इस तरह से आप इसको धीमी आंच पे बढ़िया से रोस्ट कीजिए। दिखने में बहुत मस्त, खाने में भी बहुत बढ़िया लगते हैं ये अप्पे। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसकी फुल रेसिपी वीडियो आपको मेरे पेज पे मिल जाएगा। आज की टिप्स ट्रिक पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।